समराइट अशोक को उनका सामराज्य दिलाने में जिनका एक इंपोर्टेंट रोल रहा है याने कि चानक्य वो आज हमारे साथ में है वेलकम टू टेली मसाला मनों जी पहले तो कहेंगे कि चानक्य का रोल मतलब क्या था जिसमें आपको कहा कि एक बार में अपने हां कर दिया अपने आप में वो पात्र इतना महान है कि एक्टर जितना कुछ करे वो कम है उसे आत्मसाथ करने के लिए कि इतने वेरियेशन इतनी परते हैं उस रोल में कि कोई एक्टर मना नहीं कर सकता है तो मैं कहां से करूँगा निश्चित चलेंजिंग है क्योंकि अपने आप में परिस्थितियों का सामना करना साम दाम दंड भेद से उस गंदी राजनीती में लुप्त लोगों को अनिती द्वान लोगों को किस तरह से हटाकर समराठ चंदरगृत को समराठ पद तक लाना और उसके लिए क्या-क्या उसे करना पड़ता है और हीज अफकर्स काइंड ओफ सुत्रधार आफ इस सीरियल एक आधार श्रिला है चक्रवरतीन अशोक इस सीरियल की जानक के पाथ और फिर बागी तो सीरियल देखिये बता चलेगा क्या है आपने मतला खुद मतला मनुज जी ने खुद कितना इस चीज करीटिव बनाने के लिए क्या क्या इंपूर्ट्ट थे रहें इस विशे पर इतियाज मेरा प्रियवीशे है इस विशे पर काफी कुछ पढ़ चुका हूं इस विशे पर में नाटक भी करता हूं जिसके लेकक है मिहिर भूता मेरे मितर हैं और हम दोनों ने साथ में बहुत कुछ लब इतिहास मेरा प्रियविशय है तो काफी पढ़ा है आरियों का इतिहास से लेके मराठाओं के इतिहास है तो मुझे इसा लगता है कि वो शायद मेरा प्लस पॉइंट बना है एक नाटक में पिछले 24 साल से कर रहा हूं और उसमें वो अभ्यास निश्चित मदद अबने काफी different roles कि हिए सब लग लग हमेशा रहा है गुलाल में काफी अलग निजर आयत है यह कितना दिल के करीब है अड़ल यह मेरो दिल है आई से जानक यह मेरो दिल है आप चक्रवरतिन अशोक ये धारवाहिक जरूर देखिए बिल्कुल भूलिये मत क्योंकि ये हमारी धरोहर, हमारी संस्कृति और हमारी इतिहास का एक पुनर जीवन है और पुनर निर्मान है एक अलग प्रकार का इंटेन इंटर्पेटेशन है जो आज की पीड़ी को देखने को मिलेगा और खलर जैसे बढ़िया चैनल पर है तो निश्चित रूप से बुलियेगा मत हर रोज देखिएगा अशोक क्यामर में फैजान के साथ नप्रमावची को और टेली मसाला